नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्याम कुमार और स्वागत है आपका इस गूगल शीट सेशन में, जहां पे हम सीख रहे हैं गूगल शीट के बारे में। और आज का जो सेशन का टॉपिक है वो है कि आप किस तरीके से vlookup को यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और हर किसी ने इसका नाम सुन ही रखा होता है। तो कैसे यूज़ करना है इस vlookup फंक्शन को गूगल शीट के अंदर, वो समझते हैं। इसके लिए हमें चलना है गूगल शीट के अंदर और मैंने ऑलरेडी दो टेबल यहाँ पे बना रखा है, एक है vlookup डेटा और दूसरा है vlookup, जहाँ पे हमें अप्लाई करना है। ठीक है, तो किसके बेसिस पे मुझे क्या डेटा चाहिए वो मैं समझा देता हूँ। मैं यहाँ पे मेरे पास टेबल है, ठीक है, जो डेटा यहाँ पे सब डेटा यहाँ पे मेरे पास अवेलेबल है और मेरे पास है यहाँ पे vlookup जिस टेबल में आप देखोगे यू आई डी, इनमें कुछ ड्रॉप डाउन के अंदर मैंने लगा रखा है। जैसे कि आप ड्रॉप डाउन देखोगे, ठीक है, इनमें अलग अलग टाइप के यू आई डीज़ हैं। यू आई डी मतलब ये वाले जो यू आई डी है, ये जो कॉलम है, ये वैल्यू है, ये यहाँ पे टेबल में है पहली कॉलम में। तो इसी के बेसिस पे मुझे फाइंड करना है आगे के जो मेरे पास कॉलम्स हैं, जैसे कि ऑर्डर डेट चाहिए, रीजन चाहिए, सेल्स पर्सन चाहिए, आइटम चाहिए, ये सब कुछ मुझे यहाँ से लेके आना है vlookup डेटा से। तो इसके लिए हमें यूज़ करना है फंक्शन, ठीक है, ताकि जब भी यहाँ पे कोई यू आई डी चेंज करे तो उस यू आई डी के बेसिस पे मुझे order date, region, sales person, item automatic यहाँ पे मिलना चाहिए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं is equal to VLOOKUP से। अगर आप इससे पहले सिंटेक्स समझना चाहते हैं तो यहाँ पे जाकर हम देख लेते हैं सिंटेक्स को कैसे यूज़ करना है। इसका सिंटेक्स कहता है सर्च की, क्या सर्च करना है, कहाँ पे सर्च करना है, जो रेंज है और किसका वैल्यू आपको चाहिए। ठीक है, एक्चुअल चाहिए या फिर मिलता जुलता चाहिए। तो सिंपल इसका सिंटेक्स इतना ही है। ठीक है, इसी सिंटेक्स को हम यूज़ करते हैं और समझते हैं। यहाँ पे vlookup सर्च की मतलब क्या ढूंढना है, कहाँ पे ढूंढना है, ये आपका टेबल है। ठीक है, तो इस टेबल के अंदर आपको देखना है कि क्या ढूंढना है। ये जब भी आप इसमें सेलेक्ट करोगे कुछ इस तरीके से एरर आता है, क्योंकि आजकल सभी डेटा को सेलेक्ट कर लेता है खुद ही ये। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखना आप। यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, ए से लेकर एच तक मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, कॉमा, मुझे क्या क्या चाहिए वहाँ पे, एक बार जाके देखते हैं हम। Order date, region, sales person और आइटम। क्या चाहिए, order date, region, sales person और आइटम। तो कॉलम आप काउंट करते चले आप यहाँ से, तो कॉलम को काउंट करते चले one two three four five six seven और एट, टोटल आठ कॉलम है यहाँ पे। ठीक है, तो मुझे कौन कौन से कॉलम चाहिए, आइटम तक का। आइटम तक कितना हो रहा है, पाँच। तो यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, ए से लेकर एच तक लिया था मैंने। अब मुझे इंडेक्स चाहिए। इंडेक्स मतलब कि कौन से कॉलम का मुझे वैल्यू चाहिए। ठीक है, मुझे चाहिए यहाँ पे ऑर्डर डेट दो कॉलम पे है, comma zero, zero for exact match. ठीक है, आप सिंटेक्स में आके देखेंगे यहाँ पे तो आपको समझा देता हूँ मैं एक बारी और से। यहाँ पे सर्च की किसको ढूंढना है, रेंज मतलब कहाँ पे ढूंढना है, इंडेक्स मतलब कौन से कॉलम के आपको वैल्यू चाहिए। इस सॉर्टेड दो टाइप की चीज़ें हो सकती हैं, फॉल्स मतलब कि एग्जैक्ट मैच है और ट्रू मतलब अप्रॉक्सीमेट मैच है। ठीक है, तो आपको इस तरीके से रखना है। जीरो का मतलब है फॉल्स और वन का मतलब है ट्रू। ठीक है, तो आपको रखना है जीरो या फिर आप लिख सकते हैं यहाँ पे सीधा फॉल्स।
ठीक है। इससे मिलेगा आपको एग्जैक्ट मैच। आप इसको ड्रैग कर सकते हैं लास्ट तक। अब जहाँ जहाँ पे नहीं है यहाँ पे सर्च की, वहाँ पे एन ए एरर दे रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा है। इसको जैसे आप फिल कर देंगे कुछ और आईडी से, आपको यहाँ पे इसका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब इसी को आगे आप ला सकते हैं रीजन, सेल्स पर्सन और आइटम के लिए। आप भी साथ में ट्राई करें ताकि आपको समझ में आए किस तरीके से हम इसको यूज़ कर रहे हैं। या एक और शॉर्टकट आप यूज़ कर सकते हैं इसको थोड़ा सा ड्रैग करने के लिए। यहाँ पे मैं अभी दो तीन तरीके आप बताऊंगा आने वाले सेशंस में, ठीक है। फिलहाल अभी देखते हैं कि हम इसे कैसे कर सकते हैं। एक तो है कभी इसे कॉपी कर लें और दूसरा पेस्ट कर दें। अब यहाँ पे कॉलम नंबर तीसरा है तो तीन कर दें इसको। यहाँ पे चौथा कॉलम है तो चार कर दें। यहाँ पे पांचवा कॉलम है तो इसको पाँच कर दें। ये आपका एक जुगाड़ हो गया, ठीक है। इसको आप नीचे तक ड्रैग कर सकते हैं। अब आपको वैल्यूज़ मिल गए, तो इस तरीके से कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि आप यहाँ पे जो टू लिखा है, ठीक है, इसके जगह पे एक फंक्शन यूज़ कर लें। फंक्शन का नाम है कॉलम, कॉलम, ठीक है। वो कॉलम के नंबर दे देगा आपको, कौन से कॉलम का, यहाँ पे आपको जाना है और स्टार्ट करना है आपको टू से। बाय डिफ़ॉल्ट कुछ आपको पूरा टेबल को उठा लेता है, थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको कहाँ पे ले रहा है, सेकंड कॉलम को, ठीक है। Column function second, bracket close कर दें और एंटर कर दें, ठीक है। तो एंटर करते ही आपको सेम रिजल्ट मिला। इससे पहले आप ए टू को एक बारी यहाँ से फ्रीज कर दें डॉलर साइन लगा के, ठीक है, क्योंकि हमने लॉक कर दिया ए कॉलम को। अब जितना भी ड्रैग करें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हमने कॉलम को यहाँ पे फंक्शन लगा लिया, ठीक है। अब मैं इसको ड्रैग करता हूँ तो यहाँ पे सेंट्रल आना चाहिए, योगेश आना चाहिए, पेन आना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है। इनको मैं हटा भी देता हूँ यहाँ से। ड्रैग करते हैं, यहाँ पे नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि मैंने यहाँ पे ए से लेकर एच तक को फ्रीज नहीं करा। इसको भी हम लॉक कर देते हैं। एफ फोर की मदद से आप इसको फंक्शन और एफ फोर प्रेस करेंगे। अगर आपके पास मैक है, अगर आपके पास विंडो है तो कहीं पे आपको सिर्फ एफ फोर प्रेस करना होता है, इससे लॉक हो जाता है आपका, ठीक है। और दूसरा आपको यहाँ पे भी सेम लगा सकते हैं, इसको लॉक कर सकते हैं अगर ज़रूरत है तो, नहीं है तो नहीं करेंगे, ठीक है। अब मैं इसको ड्रैग करता हूँ और देखते हैं। अब आया सेंट्रल, योगेश और पेन, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आपने एक बारी में लगा लिया, ड्रैग कर दिया, हो गया। चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, एक बारी में ही सब कुछ हो गया। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं यहाँ पे vlookup को यूज़, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वाली जो सेशन है यूज़फुल रही होगी। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन के अंदर। इससे पहले एक और चीज़ बता दूँ, अगर आप इसके जो डेटा है, अगर हम इसके जो डेटा है मान लो ए वाले को यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है, ए को एच में रख देते हैं, तो आपको पूरा तो आपको पूरा vlookup का जो सिस्टम है ख़राब हो जाता है, पूरा जो सिंटेक्स है ख़राब हो जाता है, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि आपका हमेशा लेफ्ट टू राइट ही चलता है vlookup, राइट टू लेफ्ट नहीं चलता है। तो इसको आपको ठीक करने के लिए, इसको ओवरकम करने के लिए कुछ और फंक्शन है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं, वो है इंडेक्स मैच का या फिर एक्स लुकअप का। तो आने वाले सेशंस में हम दोनों को ही समझेंगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।